नमस्कार दोस्तों, लास्ट दो video आपने देखे जिसमें हमने इनकम टैक्स से रिलेटेड बात करी थी कि नए budget में इनकम टैक्स के ऊपर क्या-क्या चेंजेस आए हैं। इस video में हम बात करेंगे दोस्तों आपके साथ कि जीएसटी से रिलेटेड क्या-क्या चेंजेस आए हैं इस नए budget में, जो हम सभी के लिए बेहद इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं दोस्तों। तो सबसे पहले मेरे आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया तो चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूले। डिटेल में विस्तार से हम बात करने वाले हैं कुछ एक इंपॉर्टेंट बदलाव की। डेफिनेटली सारे बदलाव के बारे में हम बात नहीं करेंगे, कुछ एक जो इंपॉर्टेंट बदलाव है जो ऑलमोस्ट सबके ऊपर एप्लीकेबल हो जाते हैं, उन बदलाव के बारे में हम बात करने वाले हैं आज के इस video में दोस्तों। तो सबसे पहला चेंज है दोस्तों, सबसे पहला अमेंडमेंट किया है सेक्शन 10 में, जो बात करता है कॉम्पोजिशन डीलर की। जी हाँ, कॉम्पोजिशन डीलर की बात करता है। इसमें इन्होंने क्या बोला है कि सेक्शन 10 का जो सबसेक्शन 2 का क्लोज डी है और सबसेक्शन 2ए का जो क्लोज सी है, उसमें से सबसेक्शन 2 में सेक्शन 10 के सबसेक्शन 2 में क्लोज डी में गुड्स और ये वर्डिंग हटा दी जाएगी। तो अगर आपको नहीं पता है क्लोज 2 क्या है तो मैं वो बता देता हूं। क्लोज 2 में ये लिखा था कि अगर आप सप्लाई कर रहे हो गुड्स की या सर्विसेज की, गुड्स की या सर्विसेज की सप्लाई कर रहे हो through electronic commerce operator, e commerce operator के द्वारा अगर आप गुड्स या सर्विस दे रहे हो तो आप कंपोजिशन स्कीम में नहीं आ सकते हो। उसमें से इन्होंने वर्ड्स हटा दिया है गुड्स और, तो मतलब कि अब अगर आप electronic commerce operator, e commerce operator के माध्यम से अगर आप सर्विसेज की सप्लाई कर रहे हो तो आप कंपोजिशन में नहीं आ सकते हो। अगर आप गुड्स की कर रहे हो तो आप कंपोजिशन में आ सकते हो। कुछ समय पहले जीएसटी काउंसिल की भी कहीं ना कहीं रिकमेंडेशन थी, इसके ऊपर भी वीडियोस आए थे। तो अब ये फाइनेंस बिल में भी ये चीज आ चुकी है कि अगर आप e commerce operator, electronic commerce operator के माध्यम से गुड्स की सप्लाई कर रहे हो तो कंपोजिशन स्कीम में आप आ सकते हो। ये गुड्स और को हटाने का यही मतलब है दोस्तों। इसके बाद हम चलते हैं क्लोज 2ए में जो बात हटा रहा है गुड्स और, इसमें भी सेम वही पर्पस सोल्व होता है। इसके बाद सबसेक्शन, इसके बाद अमेंडमेंट है सेक्शन 16, जो पूरे जीएसटी का हार्ट है, आईटीसी की कंडीशन। ओहो, इसमें क्या चेंज कर दिया उन्होंने दोस्तों, तो आइए इसमें बात करते हैं क्या चेंज किया। इन सबसेक्शन 2, सबसेक्शन 2 जो है उसमें एक सेकंड प्रावधान दिया गया था, उस सेकंड प्रोविजो दिया गया था, उस सेकंड प्रोविजो में उन्होंने कुछ वर्डिंग्स चेंज कर दी। Added to his output tax liability along with interest thereon, the words and the figure paid by him along with the interest payable under section 50 shall be substituted. तो मैं बात बता दूं आपको, चाहूं तो मैं आपको सेक्शन 16 दिखा सकता हूं अभी पोर्टल पे जाके, लेकिन मैं आपको नहीं दिखाना चाहूंगा क्योंकि video लेंदी बन जाएगा। ये बेसिकली बात करता है कि अगर आपने 180 दिन में आपने कोई माल खरीदा, उस पर इनपुट लिया, लेकिन आपने 180 दिन में, अगर आपने 180 दिन में उसका पेमेंट नहीं किया, उसका पेमेंट नहीं किया, तो पहले सिस्टम क्या बोलता था कि अगर आपने पेमेंट नहीं किया तो आप, आपकी आउटपुट टैक्स लायबिलिटी में ऐड कर दिया जाएगा इंटरेस्ट के साथ। ये वर्डिंग थी, added to his output tax liability along with interest. अब इन्होंने इस वर्ड को हटा के कर दिया सेल भी अगर आपने 180 दिन में पेमेंट नहीं किया, ऐसा इनपुट जो आपने ले चुके हो और पेमेंट 180 दिन में नहीं किया, तो वो जो इनपुट आपने लिया है वो input shall be paid by him along with interest payable under section 50, वो आपके द्वारा, वो इनपुट आपके द्वारा पे किया जाएगा, आपको वो इनपुट सेक्शन 50 के इंटरेस्ट के साथ पे करना पड़ेगा। पहले इन्होंने लिखा था कि आपकी आउटपुट टैक्स लायबिलिटी में ऐड कर देंगे, अब इस वर्ड को हटा के इन्होंने बोला कि वो आपके द्वारा पे किया जाएगा। बेसिकली पे कैसे करोगे, 180 दिन खत्म होने के बाद जो नेक्स्ट थ्री भी आएगी उसमें आप ऐड करके उससे पे कर सकते हो। जी हाँ, तो ये उन्होंने बदलाव किया। दूसरा बदलाव उन्होंने एक इस सबसेक्शन में किया, basically in third proviso after the words made by him to the supplier shall be inserted. इसका भी मतलब बता देता हूं। ये थर्ड प्रोविजो बात करता था आपकी दोस्तों कि जब आप टैक्स का पेमेंट कर, जब आप उसको पेमेंट कर दोगे लाइबिलिटी का, आपने जो माल खरीदा था 180 दिन में पेमेंट नहीं किया तो आपने यहाँ पे तो पेड कर दिया उसका इनपुट वापस, लेकिन अगर बाद में आप पेमेंट कर दोगे, आप बाद में पेमेंट कर दोगे तो आपको इनपुट मिल जाएगा। तो पहले ऐसा लिखा होता है कि payment made by him, made by supplier, payment made by the recipient, ऐसे लिखा हुआ था। मेड बाय हिम को आगे उन्होंने वर्ड जोड़ दिया टू द सप्लायर कि भाई पेमेंट तो आपने कर दिया बट किसको कर दिया पेमेंट, तो payment made by him to the supplier. तो उस सर्विस या गुड्स जो भी आपने लिया था, पहले आपने 180 दिन में पेमेंट नहीं किया तो आपकी, आपके द्वारा उस जो इनपुट आपने अवेल किया था वो पे किया जाएगा। और अगर आपने बाद में जब 180 दिन के बाद कभी भी आपने पे कर दिया टू द सप्लायर, सप्लायर को पे कर दिया, पहले ये कौन, ये कंफ्यूजन था कि पे तो कर दिया बट किसको पे कर दिया, सप्लायर को, ये यहाँ पे इन्होंने क्लियरिटी ला दी है दोस्तों। तो दूसरा बदलाव ये था। अब चलते हैं सेक्शन 17 में दोस्तों। सेक्शन 17 क्या बोलता है? सेक्शन 17 बात करता था, आपको पता है ब्लॉक क्रेडिट की या पोर्शनमेंट ऑफ क्रेडिट की। तो इसमें एक सबसेक्शन 3 है। सबसेक्शन 3 बोलता था कि भैया कुछ मैंने सप्लाई ली, कुछ गुड्स लिए, कुछ सर्विसेज ली, कुछ मैंने टैक्सेबल के लिए यूज करी, कुछ मैंने एग्जेम्प्ट के लिए यूज करी, तो मुझे इनपुट कौन सा मिलेगा, टैक्सेबल वाला ही मिलेगा। तो जो एग्जेम्प्ट के कैलकुलेशन के लिए एक एक्सप्लेनेशन दी थी कि जब मैं वैल्यू ऑफ एग्जेम्प्ट सप्लाई निकालूँगा तो शेड्यूल 3 में, जी हाँ शेड्यूल 3 में जो थी शेड्यूल 3 वाली सप्लाई क्या मैं इंक्लूड करूँगा या नहीं करूँगा, तो उसमें था कि वैल्यू ऑफ एग्जेम्प्ट सप्लाई निकालने के लिए मैं आपको लेके चलता हूं उस सेक्शन पे जिससे आपको और अच्छे से समझ में आएगा। यहाँ पे ले जाने का मेरा कोई खास पर्पज है बेसिकली आप लोगों को लेके जाने का, ये रहा, ये देखिए। For the purpose of this subsection, the expression value of exempt supply shall not include the value of activity or transaction specified in Schedule 3. तो जब हम value of exempt supply निकालेंगे तो शेड्यूल 3 में कोई ट्रांजैक्शन एक्टिविटी है उसकी वैल्यू को इंक्लूड नहीं करेंगे। तो अगर शेड्यूल 3 की कोई एक्टिविटी वगैरह है तो वैल्यू ऑफ एग्जेम्प्ट सप्लाई में नहीं आएगी, मतलब मेरा इनपुट बढ़ जाएगा। लेकिन उसमें यह लिखा था shall not include except those specified in paragraph 5 of the said schedule, कि शेड्यूल 3 की एक्टिविटी को इन्वॉल्व नहीं करूँगा, एग्जेम्प्ट की वैल्यूएशन निकालते समय उनको हटा दूँगा, लेकिन करूँगा उसी शेड्यूल में पैराग्राफ 5 में जो एंट्री है वो तो मैं जरूर करूँगा। उसमें इन्होंने एक एक्स्ट्रा इंसर्शन दे दिया पैराग्राफ 5 के साथ साथ Clause A of paragraph eight, paragraph eight के क्लोज ए में जो एक्टिविटी है वो मैं एक्टिविटी इंक्लूड करूंगा जब एग्जेम्पशन की वैल्यू ऑफ एग्जेम्प्ट सप्लाई की डिटेल निकालूंगा। मैं आपको दिखा देता हूं क्या क्या है एक्टिविटी। वो पैराग्राफ फाइव में थी पहले सेल ऑफ लैंड। अगर आप सेल ऑफ लैंड कर रहे हो तो वैल्यू ऑफ एग्जेम्प्ट सप्लाई में आप उसको डालना है, एक्सक्लूड नहीं करना है। साथ में अब इन्होंने क्लोज एट, तो पैराग्राफ एट इसका कौन सा क्लोज लिया दोस्तों, जैसे कि अभी अपन ने डिस्कस किया था, इसका क्लोज लिया ए, ये क्लोज भी उसमें आ जाएगा। Supply of warehouse goods to any person before clearance for home consumption. वापिस से मैं आपको एक बार लेके आता हूं ताकि कंफ्यूजन नहीं हो। ये था सबसेक्शन सत्रह, सबसेक्शन सत्रह का सबसेक्शन थ्री, उसमें लिखा the value of exempt supply under subsection two. Subsection two बात करता था कि भैया आपने कोई माल या सेवाएं ली है जो आपने यूज करी है जीरो रेटेड सप्लाई के लिए, टैक्सेबल सप्लाई के लिए और एग्जेम्प्ट सप्लाई के लिए, तो आप इनपुट ले सकते हो केवल और केवल आपने जितना यूटिलाइजेशन किया है टैक्सेबल या जीरो रेटेड के अगेंस्ट, वही एग्जेम्प्ट सप्लाई के अगेंस्ट जितना यूज किया वो आप नहीं ले सकते हो। तो आगे इन्होंने बोला कि भैया जब मैं लेने जाऊंगा वैल्यू ऑफ एग्जेम्प्ट सप्लाई में इंक्लूड करूंगा सबसेक्शन थ्री में, तो मैं शेड्यूल थ्री की जो एक्टिविटी है, अगर कोई शेड्यूल थ्री की मैंने एक्टिविटी करी है उसके अगेंस्ट मैंने इनपुट यूज किया है तो शेड्यूल थ्री की एक्टिविटी में इंक्लूड नहीं करूंगा, बस केवल और केवल सेल ऑफ लैंड हुआ है तो वो यूज करूंगा और साथ में पैराग्राफ एट ए वाली इंक्लूड मैं करूंगा। लेट सपोज मेरी वैल्यू ऑफ एग्जेम्प्ट सप्लाई आ रही है दस लाख रुपए, जिसमें मैंने शेड्यूल थ्री की एंट्री अभी तक इंक्लूड नहीं करी है। शेड्यूल थ्री में मेरी एंट्री थी लेट सपोज पंद्रह लाख रुपए, तो दस लाख प्लस पंद्रह लाख, जो पंद्रह लाख वो मैं इंक्लूड नहीं करूंगा, लेकिन पंद्रह लाख में शेड्यूल थ्री में पैराग्राफ फाइव की कोई एंट्री थी दो लाख रुपए की, तो वैल्यू ऑफ एग्जेम्प्ट सप्लाई दस लाख प्लस वो दो लाख और इंक्लूड कर लूंगा। अब गवर्नमेंट ने बोला कि पैराग्राफ एट उसका क्लोज ए भी इंक्लूड कर लोगे। मान लो पैराग्राफ एट क्लोज ए में एक लाख की कोई वैल्यू की सप्लाई थी जो मैंने करी थी, वो भी मैं इसमें अब इंक्लूड कर लूंगा। तो पहले पूरे पैराग्राफ को एक्सक्लूड कर रखा था, केवल पैराग्राफ, पहले पूरे शेड्यूल थ्री को एक्सक्लूड कर रखा था, पैराग्राफ फाइव को ले रखा था। अब पैराग्राफ फाइव के साथ साथ पैराग्राफ एट ए को भी इन्होंने ले लिया है, ज्यादा इसमें कोई खास बदलाव नहीं है दोस्तों। अब चलते हैं हम इसी में ही सेक्शन सत्रह में ही, सेक्शन सत्रह में क्या किया इन्होंने, सेक्शन सत्रह में in subsection five after clause F, F A और इंसर्ट कर दिया है जी। सबसेक्शन फाइव क्या बोलता था, ब्लॉक क्रेडिट, इन इनका इनपुट नहीं मिलेगा, उसमें एफ के बाद में एफ इंसर्ट कर दिया, उसमें लिखा कि अगर आपने गुड्स और सर्विसेज और both received by a taxable person which are used और intended to be used for the activities relating to his obligation under the corporate social responsibility CSR। अगर सीएसआर में आपने कोई सर्विस ली या कोई गुड्स लिया, उसका यूटिलाइजेशन आप सीएसआर में कर रहे हो, सीएसआर की एक्टिविटीज में कर रहे हो, जो आपको ऑब्लिगेशन था 135 का, रेस्पॉन्सिबिलिटी थी 135 की, तो आपको उसका इनपुट नहीं मिलेगा। आपने कर लिया तो नहीं मिलेगा, या फिर इंटेंडेड है कि मैं उसमें यूज करूंगा तो आप उसका इनपुट मत लो दोस्तों, मत ही लो, क्योंकि आपने अभी ले लिया फिर बाद में आपने उसमें यूटिलाइज कर लिया, जो आपको पहले दिन ही पता था कि मैं आगे सीएसआर की एक्टिविटी में जो कि 135 के हिसाब से मेरी रेस्पॉन्सिबिलिटी है उसमें यूज करूंगा, तो उसका इनपुट अभी लेना ही मत, अदरवाइज बाद में ब्याज देना पड़ जाएगा।
ठीक है जी, यहाँ तक आ गए। अब सेक्शन 23 की बात कर लूँ। सेक्शन 23 बोलता है कि भैया मुझे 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 रजिस्ट्रेशन नहीं लेना है, personal not liable for the registration. कुछ एक पर्सन इन्होंने लिस्टेड करे थे, जैसे कि कि आपको जो सप्लाई कर रहे हो वो कंप्लीटली एग्जाम सप्लाई है, जीएसटी एप्लीकेबल नहीं है, ऐसे कुछ एक लिस्ट थी बेसिकली। तो इसमें थोड़ा सा क्या चेंज किया इन्होंने, इसकी हेडिंग को चेंज कर दिया, notwithstanding anything to the contrary contained in subsection 1 of 22 और सेक्शन 24। पहले कंफ्यूजन था कि सेक्शन 22 तो कोई एक्टिविटी को बोल रहा है कि भाई रजिस्ट्रेशन लो, सेक्शन 23 बोल रहा है कि रजिस्ट्रेशन मत लो। तो गवर्नमेंट ने बोल दिया कि सेक्शन 22 या सेक्शन 24 कुछ भी बोले, notwithstanding anything content to the contrary content in subsection 1, कि 22 सेक्शन 22 के सबसेक्शन 1 में या सेक्शन 24 में कुछ भी अलग लिखा हुआ हो सेक्शन 23 से, आप तो सेक्शन 23 को ही मानोगे। तो सेक्शन 23 में जो कह दिया वो कह दिया कि मतलब इन लोगों को रजिस्ट्रेशन नहीं लेना तो मतलब नहीं लेना, और वो भी इन्होंने फर्स्ट डे ऑफ जुलाई 2017 से रेट्रोस्पेक्टिव अमेंड कर दिया। कल को आपके पास नोटिस नहीं आ सकता कि भैया सेक्शन 24 तो ये बोल रहा है कि रजिस्ट्रेशन लेना था, आपने क्यों नहीं लिया। तो आप बोलोगे कि सेक्शन 23 के माध्यम से नहीं लिया, और अब तो आप ये और बोल दोगे रेट्रोस्पेक्टिव अमेंडमेंट से ये डाल दिया इन्होंने कि notwithstanding anything content to the contrary content in subsection 1 of 22 और सेक्शन 24 कि 22 और 24 में कुछ भी लिखा हो, सेक्शन 23 ने कह दिया तो कह दिया, रजिस्ट्रेशन नहीं लेना तो नहीं लेना, किस किस को नहीं लेना उसके लिए आप डिटेल में सेक्शन 23 पढ़ सकते हो। अगर आप वो सेक्शन 23 चाहते हो मैं आपके लिए रीड आउट करूं तो डेफिनेटली उसके ऊपर भी एक video हम बनाएंगे आपके लिए जरूर। इसके अलावा में सेक्शन 37, सेक्शन 39 और सेक्शन 44, इन तीनों में बदलाव आए। सेक्शन 37 बात करता है जीएसटीआर 1 की, तो इसने बोला कि जीएसटीआर 1 ड्यू डेट के 3 साल बाद आप फाइल नहीं कर सकते हो, ऐसा नया सबसेक्शन सेक्शन 4 के बाद सबसेक्शन 5 इंसर्ट किया जाएगा इन सेक्शन 37। इसके बाद सेक्शन 39 में आफ्टर सबसेक्शन 10 एक नया सबसेक्शन इंसर्ट किया जाएगा 11, उसमें भी ये यही बोलेगा कि 3 भी जो भैया आप 3 साल बाद ड्यू डेट के नहीं फाइल कर सकते हो। इसके बाद सेक्शन 44 जो एनुअल रिटर्न की बात करता था वो भी यही बोलने वाला है कि आप 3 साल के बाद रिटर्न फाइल नहीं कर सकते हो दोस्तों। साथ में सेक्शन 52 में भी ये कंडीशन डाल दी कि भैया आप ई कॉमर्स ऑपरेटर हो तो आप 3 साल के बाद रिटर्न फाइल नहीं कर सकते हो। ये सेक्शन 52 में अमेंडमेंट लाए हैं। इसके अलावा और भी कुछ छोटे मोटे छोटे मोटे अमेंडमेंट हैं जो जीएसटी में आए हैं, डेफिनेटली आपके साथ शेयर करेंगे। समअप कर दूं इस video को, सेक्शन 10 कंपोजिशन वालों के लिए डाला कि भैया अगर आप इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू गुड्स की सप्लाई कर रहे हो तो आप कर सकते हो, कंपोजिशन में आ सकते हो। हालांकि अभी फाइनेंस बिल है, जब इसके फिर नोटिफिकेशन आएंगे उसके बाद वो एप्लीकेबिलिटी आएगी। फिर सेक्शन 16 में इन्होंने बोला कि भैया अगर आपने 180 दिन में पेमेंट नहीं किया वो इनपुट का, और को-, कोई आपने गुड्स लिया सर्विस लिया उसका पेमेंट आपने नहीं किया 180 दिन में, जो आपने इनपुट ले रखा था वो आपकी आउटपुट टैक्स लायबिलिटी में ऐड कर दिया जाएगा। इस वर्ड को उठा के उन्होंने बोला कि अगर आपने उस इनपुट का पेमेंट 180 दिन में नहीं किया वो आपके द्वारा पे किया जाएगा अलॉन्ग विद इंटरेस्ट, ऐसा लिख दिया गया है। फिर उसके बाद सेक्शन 17 में बदलाव लेके आए। सेक्शन 17 के सबसेक्शन 3 में वैल्यू ऑफ सप्लाई की बात करी एक्सप्लेनेशन में। उस वैल्यू ऑफ सप्लाई में उन्होंने बोला कि वैल्यू ऑफ सप्लाई में हम शेड्यूल 3 की एंट्रीज को इंक्लूड नहीं करेंगे, केवल पैराग्राफ 5 की एंट्री को इंक्लूड करेंगे जो बात करती थी सेल ऑफ लैंड, उसमें इन्होंने ऐड कर दिया पैराग्राफ 8, उसके क्लोज ए की भी एंट्री को हम इंक्लूड कर लेंगे। उसके बाद आपने देखा सेक्शन 23 जो बात करता था कि किस किस पर्सन को रजिस्ट्रेशन नहीं लेना, तो उसको इसने ओवरराइड कर दिया सबसेक्शन 1 ऑफ सेक्शन 22 और सेक्शन 24 को, वो भी 1 जुलाई 2017 से ही कि कह दिया तो बस कह दिया, ये आप याद रख लेना मेरे दोस्तों। उसके बाद सेक्शन 37 जीएसटीआर 1 की बात करता था, तो इन्होंने बोला कि 3 साल बाद आप फाइल नहीं कर पाओगे रिटर्न ड्यू डेट के। सेक्शन 39 जो जीएसटीआर 3B की बात कर रहा है, उसमें एक सबसेक्शन 11 नया इंसर्ट करने जा रहे हैं, उसमें उन्होंने बोल दिया कि कोई 3B आपने नहीं भरी तो 3 साल बाद उसको भर भी नहीं पाओगे। उसके बाद सेक्शन 44 जो एनुअल रिटर्न की बात करता था, सेक्शन 52 जो बात करता था ऑपरेटर के लिए, इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर के लिए, तो इन दोनों को भी एनुअल रिटर्न वाले के लिए को भी बोल दिया सेक्शन 44 में कि तूने अगर एनुअल रिटर्न नहीं भरी तो उसकी ड्यू डेट के 3 साल बाद तू भर भी नहीं पाएगा। सेक्शन 52 में इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर को बोल दिया कि तूने तेरी रिटर्न नहीं भरी तो 3 साल बाद तू भर ही नहीं पाएगा उसको बेसिकली। उसके अलावा और भी काफी सारे बदलाव हैं, बने रहिएगा चैनल पे दोस्तों। video पसंद आए तो video को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूले। थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।